हेलो फ्रेंट्स आज मैं आपको आफ्टर वी कोलाइड़ ये आफ्टर मुवी का सेकंड पार्ट में आपको एक्स्प्रेंड करने वाला हूँ ओरिजिनल फर्स्ट पार्ट का एक्स्प्रेंशन मैंने पहले ही कर दिया था इसके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी आपको अल्डेडी फर्स्ट पार्ट से मुवी के बारे में पता है तो डारेकली शुरू करते हैं मुवी स्टार्ट होती है और हमें रिकैप दिया जाता है रिकैप हमें हार्डेन दे रहा है वो कहता है कि जिस तरह से हर novel में एक love story होती है उसी तरह से Tessa और मेरी भी एक love story थी लड़की ने अपने आपको किसी और को promise किया था उसके बाद अपनी identity ढूंडी वो किसी और के प्यार में पढ़ गए पर उसे धोका ही मिला थोड़ो से जगड़े के बाद वो फिर से एक साथ आ गए फरस्ट पार्ट के ending में हमने देखा था कि Hardin Tessa को एक later लिखता है इसके बाद ये दोनों लेक के पास हमें दिखाये जाते है और हमें लगता है कि एक दोनों के साथ ये है और हार्टिन में कहता है कैसा कुछ भी हुआ नहीं था ये एक रियल लाइफ है तो इतनी जल्दी किसी को भी कोई भी माफ नहीं करता अभी तक Tessa ने हार्टिन को माफ नहीं किया है अभी हमारी सेकंड मूवी की स्टोरी स्टार्ट होगी फर्स सिन में हम देखते है कि हार्टिन Tessa को कॉल करने के कोशिश करता है Tessa को हार्टिन की वज़े से एक अच्छे से पॉब्लीशिंग हाउस में पेड़ इंटरन्शिप मिली है वो अपने जौब को सिरेसली लेती है और आज उसका फर्स दिन है वो अभी उसे इगनोर करती हैं पर वेड़jes इगनोर कर ही रही थी वो लिफ्ट के पास पहुचती है तो लिफ्ट उसकी मिस हो जाती है लिफ्ट के अंदर ट्रेवर था ट्रेवर हमारा और एक मेन केरेक्टर है टेसा को लगता है कि टेवर ने जान भुच कर उसके लिए लिफ्ट नहीं रोखी है वह उसे बाहर से ही गालिया देती है पर टेवर ने लिफ्ट रोकी थी वो फिर से ओपन हो जाती है उब इनका इंकाउंटर बहुत ही आक्वर्ड सा है वो उसे sorry कहती है ये दोनों एकी floor पर रुखते है और Trevor भी उसके office में काम करते है Tessa के boss की secretary जिसका नाम है Kimberly ये Tessa से office में मिलती है Tessa को कहा काम करना है ये सब दिखाती है इसमें बहुत सारी mess पड़ी हुई है वे गहती है कि हमारी याज जो भी इंटर्स आते है कि जदा रुखते नहीं Tessa कहती है पर इस internship में लोग तो बहुत interested होते है Kimberly कहती है वो तो है पर उन्हें जल्दी से fire भी कर दिया जाता है Tessa को बहुत tension आ जाता है उसे कुछ manuscript दी गई है उसे जल्दी से पढ़ कर उसका review उसे देना है वो रात भर काम करती है और एकी रात में उसने 3 books पढ़ डाली है तो अपने days पर काम करते करते ही सो गई थी उठती है तो directly उसका boss उसके सामने उसने जो books की review दी है ये पढ़ रहा है Tessa ने 3 books पढ़ी है और उसका review भी एकी रात में लिक डाला है यह सब देखकर उसका बॉस उसे इंबरेस्ट हो जाता है अचानिक से उठे और रियलाइस करती है कि रात में वो यही सो गई थी और इंबरेस्ट होकर अपने बॉस से स्वारी कहती है उसे लगता है कि अब उसका जॉब चला जाएगा Boss कहती है कि जल्दी से चलो हमें Conference में चलना है Next Seyn में हम Harding देखते है एक Tattoo Artist के पास हुआता है एक बड़ा सा Tattoo बनवाने वाला है तो Artist कहती है कि इसे तुम्हें बहुत दर्थ होगा वोसे ID 350 ही आल्कोल आफर करती है कि एक बड़े से इन्वेस्टर अब यहां आने वाले है तुम दोनों को उन्हें हमारी कमपनी में इन्वेस्ट करने के लिए कन्विन्स करना है टेसा के बास सही से कपड़े नहीं थे तो किम्बरली और वो जाकर शॉपिंग करकर आते है इन दोनों में थोड़ी सी बॉर्णिंग होई रही है तो किम्बरली टेसा को बता दिये मैं और मेरे बॉस हम दोनों में सिर्फ बॉस और सेक्रीटरी यही एक रिलेशनशिप नहीं है उनकी वाइफ की डेथ हो जाने के बाद वो बहुत याकेले थे उसके बाद भी एक साल तक हम में कुछ भी नहीं था और अचानक हम एक दूसरे के प्यार में पढ़ गया वो कहती है कि लव बहुत ही अन्प्रिडिक्टेबल होता है टेसा भी इससे एगरी कर सकती है रात में इन्वेस्टर से मिलने पॉस किंबरली, टेसा और टेवर ये सब नाइट लब जाने वाले है टेसा का ड्रेस देखकर सब उसके बहुत तारीफ करते है लब में टेवर टेसा से पुछता है क्या तुमारे लिए मैं कोई ड्रिंक्स वगरा ला सकता हो टेसा कहती कि नहीं आजकल उसके बास बहुत ही कम पैसे है वो कुछ भी जादा अफोर्ड नहीं कर पाती वो कहती है घर से ओफिस आने तक उबर में बहुत सारे पैसे मेरे खर्च हो जाते है थोड़ी देर में इन्वेस्टर इनके पास आकर बैठता है उसने एक पॉट में बहुत सारी अलकॉल लाई है वो इनसे एक ही चीज़ कहता है कि आज राद हम बहुत मज़े करेंगे और ये सब मिलकर बहुत पीते है अब टेसा बहुत ही ड्रंक हो चुकी है डांस फ्लोर पर आती है थोड़ा सा डांस करती है तक उसे एक लड़के में हार्डिन दिखता है उसके पास जाती है और उसे किस कर लेती है थोड़ी देर में रिलाइस करती है कि वो हार्डिन नहीं था तो जल्दी से उसे दूर हो जाती है Hardin में उसके friends के साथ एक party में आया हुआ था इस party में उसकी ex-girlfriend Molly भी थी First part से हमें पता है कि Molly की वज़े से Hardin और Tessa का breakup हुआ था Molly Hardin को बहुत पसंद करती है तो उसके पास आकर वेटती है Hardin उसे नीचे किरा देता है जब वो जा रहा होता है तो Molly कहती है अभी तक उस घटिया लड़की से तुम move on नहीं कर पाया Hardin उस पर जाता ध्यान नहीं देता बाहर आने पर उसे Tessa का call आता है Tessa call पर कहती है कि मैं कितनी beautiful हूँ तुम मुझे आप miss कर रहे हो Hardin समय जाता है कि यह बहुत ही drunk है उसे पूछ भी लेता है उसे Tessa की चिंता होती है तो कहता है यह तुम जहां कई भी हो मैं जल्दी से वहां आ रहा हूँ इसके बाद Trevor फिर से होटेल में जाने वाला था वो Tessa से goodbye कहने के लिए आया पर Tessa को भी होटेल में फिर से वापस जाना था यह दोनों फिर होटेल में आकर Tessa की रूम में हैंग आउट करते है Tessa Trevor से उसके फेवरेट बुक के बारे में पुछती है Trevor अकाउंटिंग में है तो उसे अकाउंटिंग की बुक अच्छी लगती है बातों बातों में Tessa वाइन का ग्लास Trevor पर गिरा देती है वाइन के दाग को दोने में अगर लेट हो गया तो यह कभी भी नहीं जाएगा इसलिए Trevor को जल्दी से कपड़े निकालनी के लिए कहती है Trevor सिर्फ अपनी अंडर्वेर में था तब ही Hardin वहाँ पहुच जाता है Tessa दर्वाजा कोलती है और Hardin Trevor को इसी तरह से देख लेता है उसे लगता है कि Trevor Tessa का एडवांडेज ले रहा था जो उस पर बहुत ही गुसा हो जाता है तो Trevor जल्दी से वहाँ से निकल लेता है Tessa Hardin पर गुसा हो जाती है तो कहती है कि तुम यहाँ क्यों आए हो Hardin कहता है कि वह तुम्हारा एडवांडेज ले रहा था क्या तुम उसके साथ इंटिमेट हो रही थी Tessa क्वेशन का आंसर नहीं करती पर कहती है कि अगर हम हो रहे थे तो तुम्हें इससे क्या फरक पड़ता है वो उसके पास आजाती है और उसे टीज करती है वो ड्रंक है तो Hardin के साथ इंटिमेट होना जाती है Hardin पहले रेजिस्ट करने की कोशिश करता है और यह फिर इंटिमेट हो जाती है जब सुबा होती है तब Tessa रियलाइज करती है कि उसने क्या किया था बहुत इलेट हो चुकी है वो उसका बोस का भी कॉल उसे आ चुका है वो जल्दी से अपने सब कपड़े बहनती है वो Hardin पर गुसा है Hardin बोलता है कि तुमने मुझे कॉल किया था इन दोन में फाइट हो जाती है गुसे गुसे में Tessa Hardin से कहती है कि मैंने किसी और को किस किया था Hardin भी उसे नीचा दिखाने के लिए एक जूट कहे देता है वो कहता है कि मैं भी मॉली के साथ इंटिमेट हुआ था नीचा आकर Tessa Trevor से मिलती है Trevor को sorry कहती है Trevor कहता है कि वो situation ही ऐसी थी Hardin फिर अपने step brother Landon से advice लेने के लिए आता है वो यह था है कि मैंने बहुत सारी गलतिया की है पर मैं Tessa से बहुत प्यार करता हूँ Landon उस पर believe नहीं करता पर उसे वो convince कर देता है Hardin उसे पूछ रहा था कि उसे क्या करना चाहिए Landon फिर Tessa को text करता है उसे कहता है कि Hardin मेरे पास आया था वो बहुत ही sorry है और वो अभी भी तुमसे प्यार करता है Tessa से फिर मिलने Trevor पहुचता है Tessa ने Trevor से कहा था कि Uber में उसके बहुत सारे पैसे चले जाते है तो Trevor ने उसके लिए एक sheet बनाई है इस sheet में उसने उसके expenses के सब calculations किये थे वो conclude करकर Tessa से कहता है कि अगर तुमने कोई car rain कर ली तो तुमारे बहुत सारे पैसे बचेंगे Tessa है सुनकर बहुत ही खुश हो जाती है excitement में उसे वो kiss भी कर लेती है फिर उसे realize होता है कि गलत था और पीछे हो जाती है Tessa और hardin जब relationship में थे तो एक साथ ही रह रहे थे उसकी कुछ चीज़े अब भी उस घर में है तो वहाँ वो पहुशती है लेंडन ने Tessa को कहा था कि आज hardin लेंडन जा रहा है तो उस घर में कोई भी नहीं होगा इसलिए Tessa वहाँ थे बेड़ पर hardin ने उसके लिए गिफ्ट रखा हुआ है Tessa का आज बर्थ्टे है और यह hardin की तरफ से उसे गिफ्ट है यह उसके लिए उसने बहुत पहले बाय करकर रखा था इसमें कार्ड ही जिसमें लिखा हुआ है यह गिफ्ट वो ओपन करती है तो एक कार्ड में लिखा हुआ है तुम्हारे जो भी सब फिवरेट बुक्स है यह इसमें मैंने इंस्टॉल कर दिया यह एक किंडल रिडर है वो घर में ही थी तब अचानक से hardin और उसकी मदर वहाँ पहुँच जाती है मदर टेसा को देख कर बहुत ही excited है वो कहती है कि तुम तो बहुत ही beautiful हो मदर ने imagine किया था कि टेवर को पसनाने वाली लड़की बहुत ही अजीब होगी पर टेसा normal है तो उसे बहुत खुश होती है टेसा hardin से बुशती है तुमारी मदर को हमारे बारे में क्यों बता नहीं है hardin कहता है कि मैं relationship में था तो बहुत ही खुश थी मैं इतनी जल्दी उसे break up के बारे में नहीं बताना चाता था टेसा भी समझ लेती है और खहती है कि ठीक है अगर तुमारी मदर को लगता है कि हम दोनों में relationship है तो हम pretend कर ही सकते है मदर फिर से टेसा से जब बात करती है तर टेसा को convince कर लेती है कि आज रात उसी यही रुखना पड़ेगा उन्हें बहुत सारी बाते करनी है टेसा को अपनी मदर से मिलने के लिए जाना था पर इसे हो postpone कर देती है रात में टेसा और हार्डिन एक साथ ही सोते है उन्हें लगता है कि आपने आप पर control कर सकते है इवेंच जो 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 control नहीं कर पाते है और intimate हो जाते है सुबा होने पर हार्डिन की मॉम से goodby लेकर टेसा अपनी मॉम से मिलने के लिए पहुच जाती है घर के बाहर उसका ex-boyfriend नौवा भी उससे मिलता है वो कैसे है ये एक दुसरे से पूछते है और बातो बातो में नौवा उससे पूछ लेता है कि तुम्हारे फादर के साथ चो भी deal है या तुम उसे fine हो टेसा को उसके फादर के बारे में कुछ भी पता नहीं था वो जब छोटी थी तो भी उसके फादर उससे छोड़ कर चले गए थे वो फिर अपनी मदर को कॉल कर दिये पोछती है कि फादर के बारे में मुझे कुछ भी क्यो बता नहीं है क्या हुआ है मदर कहती है कि तुम्हें ढोडने के लिए तुम्हारे फादर आये थे पर मैंने यहाँ से उन्हें भगा दिया तैसा को बहुत गुसा आता है और वहाँ से चली जाती है डारेक्ली वो हार्डिन के पास आती है रात में हार्डिन को एक बुरा सपना आता है प्रिवियस पार्ट से हमें मालूम है कि हार्डिन के फादर एक ड्रंक थे उन्होंने गैंग से बहुत सारे पैसे लिए थे एक दिन जब वो पैसे लेने के लिए घर पर आया तब हार्डिन के मॉम से उन्होंने जबरदस्ति की हर्डीन के मौम के साथ जो भी गलत हो रहा था ये सब छोटे हर्डीन ने देख लिया था उसके बाद हमेशा उसे नाइटमेर्स आते हैं उसके हालत खराब हो जाती है टेसा रात में उसे सहारा देती है सुभा अने के बाद Hardin की मदर और Tessa है दोनों बात कर दिया मतर कहती है कि जब Hardin तुमसे मिला तब उसे नैटमेर्स आना बन हो चुका था मदर ने figure out कर लिया है कि Hardin और Tessa के बीच में कुछ तो गलत हो चुका है Tessa भी agree करती है कहीती है कि उसने मुझे बहुत बड़ा जुट बोला था उसे वो hurt हो चुकी थी जब hardin उठता है तो टेशा के पास आता है उसे एक card देता है इस card में लिखा हुआ है कि तुम्हारा perfect day टेशा बुचती है कि ये क्या है last time मैं खुद gift नहीं दे पाया था तो एक gift में तुम्हें तुम्हारे birthday के लिए देना चाहता हूँ एक ऐसा day होगा जहाँ पर टेसा जो भी हार्डिन से कहेगी वो सब उसे करना पड़ेगा यो किसी भी चीज के लिए ना नहीं कर सकता टेसा directly उसे ice skating के लिए लेकर आती है हार्डिन को ice skating नहीं आती तो बहुत बाहर वो गिरता है टेसा फिर उसे योगा करने के लिए लेकर आती है योगा करते करते हैं यह दोनों turn on हो जाते हैं गर आकर intimate होते हैं अचानक से टेसा को office से call आता है एक call किमबरली का है किमबरली और boss को कुछ काम से बहार जाना पड़ेगा boss को एक छोटा सा sun है तो इसकी जिम्यदारी वो टेसा को देखकर वहाँ से चली जाती है इस छोटे बच्चों पर हार्डिन नजर रखता है और बातो बातों में बच्चा हार्डिन से गालिया सीख जाता है रात में एक हिमबरली बॉस के बेटे को ले जाती है वो जाते जाते हार्डिन से कहती है कि टेसा के साथ तुम जब होते हो तो तुमारा best version होते हो हार्डिन हसता है और कहता है क्या ही इतना obvious है और Christmas आने वाला है तो हार्डिन टेसा को एक beautiful necklace gift करता है टेसा कहती है कि मुझे नहीं लगा था कि हम Christmas में एक साथ होंगे उसने उसके लिए कुछ भी नहीं लाया है हार्डिन कहता है कि मुझे सिर्फ एक chance दो हम फिर से सही से सब कुछ कर सकते है टेसा भी इसके लिए मान जाती है इसके बाद दोनों office में ही intimate हो जाते है नेकसे में हम देखते है कि हार्डिन के father ने एक party रखी है इस party में हार्डिन की mother को भी invite करते है हार्डिन पहली अपने father को hit करता है party में उसके father bragging करने लग जाते है उनकी life वो सही से जी रहे है पर हार्डिन को लगता है उसकी mother सही से नहीं जी पाती है वो उन पर गुसा है तो father उसे एक दूसरे कमरे में लेकर जाते है हार्डिन केता है कि बहुत सारी चीज़े अब तुमने सही कर लिये पर फिर भी mother से तुमने apologize नहीं किया है उसरा जो भी हुआ उसके बाद तुम्हें mother के साथ रहना चाहिए था उसका opposite तुमने किया और हमारी life से तुम चले गए गुसे में अपने father को भी पंच कर देता है हार्डिन को ऐसा नहीं करना चाहिए था तो mother इस पर बहुत गुसा होती है वो अब यहां से जा रही है वो कहती है कि जिस तरह से तुम एंगर में रहते हो सब bad decisions लेते हो ऐसा ही अगर करते रहे तु सिर्फ अपनी ही नहीं तो टेसा की भी life बरबाद कर दोगे यहां से वो चली जाती है घर आकर भी हार्डिन बहुत drink करता है और सोच आता है तेसा कोई अच्छा नहीं लगता जब वो ओफिस आती है तो फिर से ट्रेवर से मिलती है इनने देर रात तक काम करना था तो बहार से कुछ food मंगवा लेते है बाते करते करते हार्डिन के बारे में सब कुछ वो ट्रेवर को कहती है जाते जाते ट्रेवर टेसा से कहे कर जाता है तुमारे और हार्डिन की बीच में जो भी कुछ है इसका अंत सही नहीं होगा ट्रेवर को अपनी कंपणी में ही एक प्रमोशन मिल चुका है तो एक नई लोकेशन पर वो जाने वाला है यह उनकी लास्ट मिटिंग है टेसा जब घर पर आती है तब उसे उसके बॉस का कॉल आता है टेसा ने बहुत अच्छे से काम किया है तब उसे अच्छे सी जॉब पोजीशन मिलने वाली है जिस जगा पर ट्रेवर जाने वाला था उसे वही जॉब मिली है हार्डिन अब जरा सा नॉर्मल है उसका गुस्सा अब खतम हो चुका है हार्डिन के फ्रेंज ने उसे पार्टी के लिए बुलवाया था पर यह टेसा के लिए अनकमवर्डेबल होगा इसलिए वह जा नहीं रहा था टेसा के थी कि मुझे कोई प्रॉलम नहीं है हम जा सकते हैं पार्टी में आकर हार्डिन के फ्रेंज के साथ बहुत ही ड्रंक हो जाती है इस पार्टी में हार्डिन थोड़े टाइम के लिए गायब हो चुका था जब वो वापस आता है तो टेसा और मॉली एक दूसरे से बात कर रहे है मॉली टेसा को टीज करकर उसे रोक लेती है यह थी है कि एक दो ड्रिंस के लिए तुम्हें रुकना चाहिए यह हैंग आउट करते हैं कि ने टूथ और डेर का गेम खिलना चाहिए लास्ट मूवे में हमने देखा है कि इसी गेम से सब को स्टार्ट हुआ था मॉली टेसा से पुछती है कि हाडिन ने तुम्हें धोका दिया पर फिर भी तुम उसके साथ हो तुमारा वो फर्स लव था इसलिए तुम उसके साथ हो टेसा मॉली को सलट बुलाती है इन दोनों में इसे fight हो जाती है और एक दूसरे को बहुत मारती है Hardin फिर Tessa को दूर ले कर जाता है Tessa हस्ते हस्ते कहती है कि fight करकर मुझे बहुत अच्छा लगा वो Molly को हेटी करती थी यह सब बाहर आ चुका है यह दोनों फिर उपर के रूम में आकर एक दूसरे के साथ इंटिमेट हो जाते है अब यह पार्टी से निकल रहे थे तभी Hardin को उसके एक फ्रेंड मिली Hardin ने उसे कहा कि हमारे बीच आजरा जो भी हुआ यह किसी को भी मत बताना उसने कहा कि वरी मत करो मैं किसी को भी नहीं बताऊंगे यह सब डेसा ने सुन लिया Hardin थोड़े टाइम के लिए गायव था तब उसे लगा कि यह दोनों इंटिमेट हो गए यह वाहर आकर उससे बहुत ही गुसा हो जाती है Hardin कहता है कि ऐसा कुछ भी नहीं था तुम्हें गलत फैमी हुई है पर डेसा मानती नहीं इस fight में Hardin डेसा से कहता है कि मैं बहुत try करता हू तुम्हें convince करने के लिए कि मैं तुमसे फिर से cheat नहीं करने वाला पर फिर भी तुम मानती नहीं ये करने में कोई भी पॉइंट ही नहीं है जैके कर वहाँ से वो चला जाता है सुबा होने पर ये दोनों रिलाइज करते हैं कि ये दोनों बहुत गलत थे ये फिर से फाइट नहीं करने चाहिए थी टेसा हार्डीन को कॉल करने की कोशिश करती है पर उसकी बैटरी डेट है वो फिर वरीड होकर उसे दोनने के लिए निकल पड़ती है रस्ते में ही उसका एक्सिडन्ट हो जाता है अपना फोन जब ओन करता है तो उसे बहुत सारे मैसेज़स आय हुए है आगे चल कर उसे रोड पर एक्सिडन्ट हुई टेसा के गाड़ी मिलती है टेसा अल्रेडी एम्बूलंस में है और एम्बूलंस आगे जा रही है वो भागते भागते इस एम्बूलंस को चेज़ करता है पर उसे पकड़ नहीं पाता वो कि इस हॉस्पिटल में गई है यह उसे मालूम नहीं है वो हर हस्पीटल को कॉल लगाता है, उसे डूढने की कोशिशे करता है फाइनली टेसा को कॉल लग जाता है, यह कॉल Trevor उठाता है Trevor टेसा को हेल्प करने के लिए हस्पीटल में पहुच छुका था Trevor Hardin से कहता है कि तुम दोनों में जो भी कुछ है, यह सब गलत है अब Tessa और में हम दोना relationship में है अगर तुम सच्चुच में उससे पैयर करते हो तो तुम उससे जाने दोगे यह कहकर वो phone रख देता है Tessa जब ठीक हो जाती है फिर से उनके apartment में आती है वहाँ पर Hardin में उसके लिए लेटर लिखा है इस लेटर में लिखता है कि हम दोने एक दूसरे से बहुत पैयर करते है पर मैं तुमारे लिए सही नहीं हूँ हम जितना एक दूसरे को पैयर करते है पर उतना pain भी हमें होता है उस party में जिस लटकी को तुमने देखा वो मेरी ex-girlfriend थी मैंने previous में उसे hurt किया था तो उससे मैंने माफी मांगी थी इसलिए हम गायब थे मैं हमेशा तुम से प्यार करूँगा और जल्दी से भूल भी नहीं पाऊंगा तुम भी शायद time के साथ मुझे भूल जाओगी लेटर पढ़ने के बाद टेसा हार्डिन को कॉल करने की कोशिश करती है पर हार्डिन ने गुसे में अपना फोन तोड़ दिया था वो अब अपनी मदर के साथ लंडन में आ चुका है पिछले कुछ दिनों से वो बहुत ही अफसेट है उसकी मदर उसके पास आकर उसे समझाती है कहती है कि तुम अपने फादर को माफ नहीं करते इसी वज़े से तुम अपने आप को हट कर रहे हो तुम अगर लोग को फर्गयों करोगे तब ही तुम सही में खुश रह पाओगे हार्डिन को लगता था कि उसकी मदर बहुत याके लिए पर मदर कहती है कि ऐसा कुछ भी नहीं है उनके ही नेवर को देट कर रही है वो एक अच्छी रिलेशन्शिप में है मदर फिर कहती है कि टेसा अब सीयाडन जाने वाली है जाने से बहले उनके एक पार्टी है चाहा पर तुम जा सकते हो Hardin को वो से मनाने की एडवाईज देती है Hardin पहली लेट हो चुका है तो जल्दी से वहाँ से निकलता है इस पार्टी में Trevor और Tessa एक साथ थे Trevor फिर Tessa से सच बोल देता है गहता है कि जब तुम होस्पिटल में थी तब Hardin का मुझे कॉल आया था मैंने उसे जो भी कहा जो भी किया वो गलत था पर मैं तुम्हारे साथ जब होता हूँ तब वो साइड मेरी बहार आ जाती है इंडायक लिए हो कह रहा है कि वो Tessa को बहुत पसंद करता है ये दोनों बात ही कर रहे थे तब ही Tessa Hardin को इस पार्टी में देख लेती है वो फिर यहाँ से बहार निकलती है Hardin में उसका पीछा करता है बहार आकर एक टैकसी निकल रही है ये उसे दिखता है उसे लगा कि Tessa चली गई है पर Tessa उसके पीछे से आती है दिन कहता है कि मैंने कोशिश की कि मैं तुमसे दूर हूँ पर मैं रह नहीं पाया Tessa फाइनली से माफ करती है Hardin हम से कहता है कि फाइनली हमारी स्टोरी की हैपी एंडिंग हुई यहाँ हम देख सकते है कि Hardin ने और एक टैटू बनवाय हुआ है इसमें लिखा हुआ है कि इस दिन के बाद मैं कभी भी तुमसे जुदा नहीं होना चाहता अब मूवी के लास्ट में एक क्लिफ हैंगर आता है Hardin और Tessa स्टीट से जा रहे थे तो एक बेगर जैसा आदमी उनके पीछे आ गया वो Tessa से बात करना चाहता था Hardin न उसे पकड़ लिया Tessa ने जब इसे करीब से देखा तब रियलाइस किया कि उसके ही फादर है अब उसके फादर की क्या स्टोरी है यह suspense क्या है यहां मैं नेक्स्ट मूवी में पता चलेगा इसी तरह से मूवी इंड हो जाती है अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करतीजेगा मैं बहुत सारी मूवी लेकर आधे रहता हूँ तो प्लीज इस चैनल को सब्सक्राइब करतीजेए वेल नोटिविशन आएकों दबाने में मत भूले यानि कि आपको सब मूवी मिलते रहे हम फिर से मिलेंगे और एक ने मूवी के साथ तब ते के लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखिये